हलो गाइस आज की इस फीडियो में जो है ब्लेड वाम्स के बारे में बोलना चाह रहा हूँ है तो यह देखिए अपके सामें जो भी देख रहे हैं यह ब्लेड वाम्स है तो इसको ब्लेड वाम्स बोलके बुलाते हैं यह यह जो है अपने बेटास या गपिस के लिए बहुत अच्छी तरह से इंप्रूव होगा अब नॉर्मल्य आप ऐसे एक वाइट कलर की टब में या आप दूसरा कलर के एक्सेप्ट ब्लैक दूसरे कलर के टब में आप गपीज कुँ या बेटास कुँ पालना चाहर है तो उसमें जब आप ब्लेटबोंस फेड करेंगे उन लोकों तो उन लोग की coloration जो है dark होगा, normally जो है black tub में जो है आप black tub में गपीज या बेटस को पाल रहे तो correlation dark होगा लेकिन जब आप जब आप एकसेप्ट ब्लाक कलर का जो भी grooming का डांग यूस कर रहें तो उसमें आप यह blood warm फिड करेंगे तो कलरेशन तो एकदम डार्क रहेंगा तो ऐसा है एक्विरियम में दाले तो भी कलर शेड या फेड कुछ भी होगा नहीं तो ब्लिट वंप से फैदा है और कलरेशन जो है अच्छा बूले तो बहुत ही अच्छा डवर्रमेंट होगा आपकर ने जो भी म्यू लाइफ लाइव खिलाना बूलके नहीं है फ्रोजन में भी सेम रहेंगा प्रोटीन कंटेंट पूरे उससे जो है कलरेशन अच्छा डवलप होगा तो यह अपने लिए जो है कुछ भी आमफुल नहीं है अपने लोग को डिरेक्ली हाथ में पकड़ ले सकते तो यह देखे तो पूरे अलाइव है पूरे जिन्दा है पूरे अपने लिए तो कुछ भी हामफुल नहीं है और बेटास को जो है आप वन मांथ उल्ल बेटा फ्राइज को तो आप खिला सकते हैं कि मुले तो बड़ा होगा तो इसके वैसे पूरा खा लेंगे अभी मैं अभी जो मेरे प आप खुद कल्चर करके निकाले सो नहीं है यह खरीद के लाइस हो और अब कल्चर करना चाहरे है तो इसको भी एक मेटरड रहेंगा कल्चर करने का वो तरीका में अब कल्चर करे तो अपने मैक्सिम कल्चर सटसफूल होगा तो इस तरह मैं ब्लेट वाम्म्स को पकड़ ल बेटा उन लोग को भी मार देगा लेकिन बेटा के सिवा आपको ने दूसरे फिशे से तो ऐसा ट्राइ मत करिए फिर वो थोड़ा वो दामफल होगा यह नॉर्मली आपको तलाब में पाया जाते हैं यह जो कीड़े वो नॉर्मली आपको तलाब में मिल जाएंगे तो यह देखिए और इसमें एक अवातार पैटन का मेल है तो आपको यह बेटास या ब्लेडवाम्स भी चाहिए तो कॉंटाक कर सकते हैं और ब्लेडवाम्स की लाइफ गारेंटी तो देने सकता हूं मैं अधर स्टेट्स को वितीन हाइटराबाद तो मैं डिलेवरी कर दूंगा और प्राइस तो मैं वीडियो में कुंसा भी वीडियो में प्राइस तो रिविल नहीं करता हूं आप मुझे परसनली मेसेज करिए या कॉल करिए मेरा निम्बर जो है डिस्क्रिप्शन पर मिल करिए डिरेक्टी कॉल कर लीजिए तो ब्लेड वांस से जो है बहुत ही फाइदा है और ब्लेड वांस मुईना और टूबिफ्लिक्स वांस यह पूरे जो है अच्छे लाइफ फिट से विताउट दिस आप ब्रीड करना इंपोजिब बोले तो ब्रीड हो जाएंगा लेकिन जो फ्रैस को ग्रो करना चाहा है आप वह बहुत ही इंपोजिबल है विताउट लाइफ फिड आपका ने ब्लेड वांस नहीं है तो आपका ने मुईना तो कंपल्सरी मैंडेटरी है विताउट मुईना आप बेटा को ब्रीड करिए मत क्यों मुले तो मैक्जिमम जिंदा न आपको बहुत ही सिंपल होगा फ्रैस को बढ़ाने में तो यह है मेरा एक आइडिया है मेरा भी आसा क्यों मुले तो विताउट लाइफ इडा ब्रीड कर रहे हैं और पूछ रहे की ब्रीड करने के वाद मैं क्या खिलाओ क्या खिलाओ बलगे तो वैसे जो जो मुझे विताउट मुइना जो है आप फ्रैस को बढ़ा नहीं पाएंगे अच्छी तरह से नहीं बढ़ा पाएंगे मैग्सिमुम जो मुइना जो आरती में खा के बढ़ेगा वह क्वांटिटी जो ब्रीड करना चाहें तो अब ब्रीड कर लीजिए लेगिन अब पहले उससे पहले करने के बाद ब्रीड करिए तो आप सोचते कि आरती में आगे बाद ड्राइफिट डालेंगे बोलके नहीं वैसा भी होगा लेकिन उत्ता अच्छा नहीं होगा उनलोग के लिए वह मैक्जिममम फिर आरती में जब स्टॉप करेंगे उसके बाद में से मनना शुरू करेंगे तो ऐसा भी होगा तो ध्यान में रखके ब्रीड करिए बेटास को या बेटास को गपिस तो नॉर्माली सर्वेव हो जाएंगे अब कुनसा भी फीड दालिए उससे कुछ भी नहीं होगा जैस्ट लाइफ फूट से जो है क्वालिटी अच्छा रहेंगा वस यह है तो यह द अफला है रायल ब्लू का कर में और यह इस सर्क दे अदर अंधर आपन थिक रहे है कि तो इकस्पोर्ड तो बहुत ही क्वान एंगे पूरों को रहेंगा और थोड़े males को भी export दिखेगा आपको जब छोटे है जब female का इसा भी export रहेंगा आप just उसके body में जो जो eggs दिख रहें वो check कर लिजे और breed कर लिजे export तो पूरे female हर female को रहेंगा export यह export के वज़े से आप सोच रहें कि बूले तो breeding lack हो गया है वो उसको breeding को दाल देना आप बुलगे अशा कुछ भी indication नहीं होता हो जश फीमिल का indication है export से तो जब breeding को दालेंगे जब चूब बाहर हाएंगा बस जब भी आप breeding को दालेंगे जब भी चूब थोड़ा वो निच्छे आएगा बस उससे breeding जल्दी होने वाला है बोलके आप सोच सकते हैं तो एक ताइफललग मेल है और इसमें एक रिट फीमेल है दो एक वैंडा का फीमेल है वैंडा तो females आप mostly छोटा female को choose कर लेना है breeding करते खुद यूं बोले तो बड़े females male के उपर return attack कर लेंगे तो इसके विज़े से आप छोटा female use करके जो है breed करिए तो यह देखें male को देखके कैसा flare कर रहा है और female भी बबलनेस लगाएगा गयास आप क्या बोलते फीमेल बबलनेस लगा लगा है तो आप उसको male सोच रहें नहीं होगा female भी bubble-ness लगाएगा और male भी bubble-ness लगाएगा तो आइसा रहेंगा betas में male female भी bubble-ness लगाएगे लेकिन female जो है थोड़ा छोटा bubbles बनाएगा और थोड़ा कम bubbles बनाएगा male के उत्ता कुपपा तो नहीं बनाएगा आइसा तो यह ब्रॉयल ब्लू अलड़ी दिखा चुका हूं है और इसमें एक जो है अपना कोई गैलेक्सी का फ्राई है एक मिनट चक्कर तो यह देखिए यहां है और मुहिना कल्चर की वीडियो जिल्दी आने वाला है तो यह देखिए अभी इसको मुहिना खिला रहा हूं मैं डेली यह कितना एज खाए मुझे तो आइडिया नहीं है एक बार आप मेरी पूराने वीडियो चक्कर लेके इसकी एज पता कर ले सकते है तो इसमें पाल रहा हूं क्योंकि एक ही बच्छा है मेरे पास बागी के पू नहीं नहीं है यह रेड रैंशन नहीं है पूरे ज्यादा तर पूरे टैंक्स में रैंशन शेल्स पालता हूं मैं क्योंकि वाटक बीन क्लीन रहना बोलके तो यह देखिए यह एक फैंसी अवतार के तरह मार्बल पैटर्न में और यह जल्दी कलर चेंज हो जाएंगा इसकी पर्नमेंट कदर नहीं होता ही है कोई गैलक्सी की फीमेल है और यह कोई गैलक्सी की मेल और यह है ताइफलक की मेल और बाकी टैंक्स में जो है पूरे काल यह है फिर से नया स्टाक आएंगा थोड़े दिन में फिर से अभी एक अपडेट बना होंगा तो यह है गाईस ब्ल